हेलो स्टूडेंट, बारी बारी से मैं सारा इमेज को बनाऊंगा, Ellipse हो या पैराबोला हो या हाइपरबोला या फ्री हैंड हो या आपका प्रोजेक्शन हो या स्केल हो। लेकिन पिक्चर क्वालिटी में यदि थोड़ा सा प्रॉब्लम आए तो आप मेरा वॉइस सुन करके भी वर्क कर सकते हैं, अपने कॉपी पे नोट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन तब पर भी मैं कोशिश तो कर रहा हूँ, क्योंकि तेरह तारीख से एग्जाम है, ठीक है। आप लोग अपना मेहनत तो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, draw an Ellipse Four point method where major axis 120 and minor axis 80 mm है। तो पैटर्न ऐसा ही रहेगा आपका, लेकिन क्वेश्चन में वैल्यू एलिमिनेट करने आना चाहिए। जैसे मेजर एक्सिस दिया 120, माइनर एक्सिस दे रहा है 80, लेकिन बनाना Ellipse है। आ, मेथड कहता है Four point method. हम सिलेबस में भी बताए हैं कि पांच तरह से Ellipse बनता है, ठीक है। उसमें आपका फर्स्ट जैसे है फोर वाई या वी वी आई है, बार बार रिपीट करता है ये क्वेश्चन, इस पे आप लोग जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। यदि बनाने का तरीका हर चीज आ जाए, क्वेश्चन में कोई भी वैल्यू देगा आप उसको बना सकते हैं। तरीका सीखना है और प्रारंभ कहाँ से करना है वो चर-, वो सभी चीज सीखना, सीखते रहना है। यदि ना हो तो मेरा वीडियो बार बार देखिए और बनाने की कोशिश कीजिए, नहीं होता है तो फिर हम तो मिलेंगे ही, ठीक है। और हाँ, बनाने के बाद मेरे नंबर पे भी भेज सकते हैं, करेक्शन करवा सकते हैं। मेरा नंबर है छियासी जीरो इकतीस छत्तीस पाँच सौ बीस, छियासी जीरो इकतीस छत्तीस पाँच सौ बीस, ठीक है। इस नंबर पे भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपने इमेज को जो है आपका जो Ellipse बना है या नहीं है या किसी प्रकार का त्रुटि है तो आप भेज कर से हम भेज करके हमसे करेक्शन करवा सकते हैं, हम कर सकते हैं करेक्शन करके हम मैं भेज दूंगा, ठीक है। लेकिन हाँ, बनाना कैसे है देखिए, जैसे कहता है मेजर एक्सिस, मेजर एक्सिस 120 दिया एम एम में है, माइनर एक्सिस अस्सी है, अस्सी है। तो अब वर्क जो स्टार्ट करना है, देखिए करना कहाँ से है वर्क। देखिए ये सेट स्क्वायर है, ये सेट स्क्वायर है, सब कोई को पता होगा। चलिए वर्क करने का काम देखते हैं। देखिए लाइन, देखिए एक पैरेलल लाइन या एक रेखा सीधा खींचना भी काफी क्रिटिकल है, एक लाइन खींच नहीं पाता है लोग। तो आप देख लीजिए पूरा बैलेंस करके, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि बाउंड्री का वर्क करते हैं। लेकिन हाँ, पहले आप तरीका सीखे, उसके बाद वो सारा चीज़ तो मैं सिखा ही दूंगा, दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए मैं देखता हूँ, एक सौ बीस लेना है, ठीक है, एक सौ बीस लेना है। तो हम लोग करते क्या है, मेजर एक्सिस एक सौ बीस ले लेते हैं, पहला काम हो गया। सिक्सटी पे हम लोग क्या करते हैं, इसको पॉइंट लगा देते हैं। देखिए ए भी मेरा मेजर एक्सिस है, ए भी मेरा मेजर एक्सिस है, ठीक है। अब यहाँ पे कहता क्या है, मेजर एक्सिस पे माइनर एक्सिस लेना है। देखिए सेट स्क्वायर का ही कोई भी लाइन खींचिएगा, सेट स्क्वायर से ही खींचिएगा, काफी बेहतर बनेगा, ताकि आपका सेट स्क्वायर से फिगर ऑब्जेक्ट जो भी बनेगा काफी सुंदर दिखेगा और वैल्यूएबल होगा, आपका कोई भी लाइन टेढ़ा नहीं जाएगा। लेकिन हाँ, यूज करने आना चाहिए सेट स्क्वायर। देखिए हम ये पॉइंट को सेट कर रहे हैं, देख लीजिए ये फोर वाला है ना लाइन, देखिए फोर पे ही चलेगा एकदम से, ठीक है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूं कि एक माइनर एक्सिस ले लेता हूं, माइनर एक्सिस ले लिया, अस्सी है, आठ तक जाएगा। चलिए अब तो हमको पता चल गया, सी डी पता चल गया। अब करना क्या है कि वही सेट स्क्वायर के यूज से, या ऐसे भी आप क्या कीजिएगा, डी और माइनर का डी और मेजर का ए, या ये भी कर सकते हैं बी और डी को भी मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप कहीं पे भी वर्क कर सकते हैं, लेकिन सुविधाजनक जो हो वही हम लोग काम करते हैं, करना है, ठीक है। ज़्यादा हम भी लेंदी काम नहीं करके फंस जाना है। एक हाइपोटेनस टाइप का ले लेंगे, ठीक है, एक रेखा से मिला देंगे। उसके बाद वर्क कहता क्या है कि जो मेरा सेंटर लाइन है, माइनर एक्सिस जहां से गुजरा है, देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, बार बार देखिएगा, समझ में आएगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, ए तक एक लाइन लीजिएगा, ठीक है, ए पॉइंट तक, मतलब कहने का मतलब है ये टोटल डिस्टेंस मेरा कितना एक सौ बीस है, अर्थात ओ ए में का डिस्टेंस मेरा सिक्सटी हो जाएगा। अब क्या करेंगे कि ए, एक क्या करेंगे कि आर्क ले लेंगे जो मेरा डी तक जाएगा, ठीक। उसके बाद कहता क्या है कि माइनर एक्सिस जो है, देख लीजिएगा हम हर कलर का यूज कर रहे हैं ताकि आपको पता चले, ठीक है। और क्वालिटी में जो भी हो दिक्कत हो तो आप प्लीज मैनेज कीजिएगा उसको। हो गया, इतना तो वर्क मैंने कर लिया। देखिए इतना वर्क कर लिए तो Ellipse आपका बन गया Four point method से। देखिए अब क्या करना है कि माइनर का डी पॉइंट पे रखना है, डी पॉइंट पे रखना है। उसके बाद डायरेक्ट जहां तक आर्क जा रहा है उसको मार्क करना। देखिए यहाँ पे ये इसलिए करते हैं कि उस लाइन को, उस आर्क को मिनिमाइज करते हैं हम लोग। ये आ गया मेरा, और ये मेरा हो गया एफ, ठीक है। अब कहता है कि लाइन को समद्विभाजित करो, नहीं तो लाइन को समद्विभाजित करने आना चाहिए। हम बार बार बताते हैं कि लाइन को समद्विभाजित कब किया जाता है, सेंटर लाइन से। यदि आपको लग रहा है कि इसके सेंटर से थोड़ा सा ज्यादा ले लीजिए, थोड़ा सा ज्यादा लेकर के दोनों तरफ काट दीजिए। ये नहीं देखिए कि कहाँ कट रहा है, आप काटिए आंख बंद करके, प्रोसेस जो कहता है उस प्रोसेस पे वर्क कीजिए। फिर वो कटा, कट गया। अब उसको क्या कीजिए कि सेट स्क्वायर के सहायता से उस दोनों पॉइंट से गुजरता हुआ एक तिर्यक रेखा लीजिएगा जो माइनर एक्सिस को क्रॉस करेगा। देख लीजिए हम सारा पॉइंट अलग अलग हम रंग से कर रहे हैं, ये सब वर्क हम आप ही लोग के कारण कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका भी एक फर्ज होता है कि एक लाइक दे करके इस वीडियो को शेयर कीजिए, और शेयर कीजिए या ना कीजिए कम से कम अपने मित्र के पास जरूर भेज दीजिएगा जो आई टी आई कर रहे होंगे, ठीक है। अब देखिए क्या होता है इसमें, हमको देखिए ए बी को एक समद्विभाजित कर रहा है लाइन, एक इंटरसेप्ट कर रहा है, ये पॉइंट वन हो गया। और देखो माइनर एक्सिस को भी कर रहा है इंटरसेप्ट, पॉइंट टू हो गया। अब करना क्या है कि ये प्रकार लेना है, मैंने कंपास से अपना यूज करना है जो पॉइंट वन है, ध्यान से देखिएगा पॉइंट वन तक, देखिए पॉइंट वन तक हमने मेजर किया और घुमाया और इसको कट कर दिया, ठीक। फिर वही वर्क हम लोग कर रहे हैं इसमें पॉइंट टू तक मेजर किया और डायरेक्ट हम डी के ऊपर वाले लाइन पे कट कर दिया। अब देखिए क्या होता है, वन तो मिल गया, टू मिल गया, थ्री मिल गया, और जहां कटा है ये फोर मिल गया। अब हमने क्वेश्चन में कहता है Ellipse बनाइए जो Four point method होना चाहिए, चार गो पॉइंट होना, फोर मेथड कह रहा है तो एक दो तीन चार, चार पॉइंट होना चाहिए। और कहता क्या है कि मेजर एक्सिस 120 और माइनर कहता है एक सौ, सॉरी, अस्सी। तो अब हमको करना क्या है कि अब सारे पॉइंट को, जैसे दो और तीन को, दो और तीन को मिलाते हुए एक लाइन खींच लेना है, काम खत्म। फिर कहता है तीन और चार को, देखिए ध्यान से समझिएगा, देखिए बार बार हम इस चीज को बता रहे हैं, बहुत आसान है, एक बार बना लीजिएगा तरीका आ जाएगा। फिर कहता है वन और फोर को, वन और फोर को मिला दिए। इतना तो वर्क कर लिए, ठीक है। इतना वर्क करने के बाद करना क्या है, इतना वर्क करने के बाद अब पॉइंट वन का काम करना है। पहले एक दो तीन चार आता है तो वन से काम करना है, नहीं वन पे रखना है, ए तक मेजर करना। देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए, ए तक हम माप रहे हैं, ए तक देखिए ध्यान से देखिएगा, ए तक मापे हैं। उसके बाद क्या किए हैं, इसको ऊपर मिलाए हैं लाइन को, देखिए हो गया, यही लाइन नीचे आएगा, हो गया। फिर पॉइंट टू, वन के बाद दो आता है, दो के बाद हाँ एक और चीज, माइनर एक्सिस जो मेरा डी तक है, देखिए कलर जहां से चेंज हो रहा है, यही है ना मेरा डिस्टेंस, देखिए देखिए आ गया। अब यहां से हमको करना क्या है, जो डी से गुजरते हुए लाइन आएगा, हो गया काम खत्म। फिर दो के बाद हमको करना है तीन वाला वर्क, देख लीजिए तीन का भी वर्क करते हैं तो तीन से बी तक मापेंगे, तीन से बी तक माप करके खींचेंगे। उसके बाद कहता है कि पॉइंट चार से, पॉइंट चार से बस सी तक मापेंगे। देखिए देखिए एकदम से मिल गया, मेरा Ellipse बन गया है, मेरा Ellipse बन चुका है। Four point method, method ellipse, ellipse तैयार हो गया है। अब इसमें आप सारा वैल्यू ये वर्क करने के बाद आप ये वैल्यू इसमें आप मत लिखिएगा, लिखिएगा all dimension are in M M, all dimension are in M M, मतलब जितना भी हम लोग डायमेंशन लिए हैं सारा एम एम में है और ऊपर में हम लोग दिखा दिए हैं डायमेंशन। मेजर एक्सिस यदि हम ए बी लिए हैं ए बी, यदि सी डी ले रहे हैं सी डी अस्सी है, तो ये हमको झलक रहा है कि माइनर एक्सिस अस्सी है और ए मेजर जो है मेरा एक सौ बीस है, ठीक है। इतना ही वर्क करना है, दूसरा कुछ नहीं। धन्यवाद। हेलो स्टूडेंट, बारी बारी से मैं सारा इमेज को बनाऊंगा, Ellipse हो या पैराबोला हो या हाइपरबोला या फ्री हैंड हो या आपका प्रोजेक्शन हो या स्केल हो। लेकिन पिक्चर क्वालिटी में यदि थोड़ा सा प्रॉब्लम आए तो आप मेरा वॉइस सुन करके भी वर्क कर सकते हैं, अपने कॉपी पे नोट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन तब पर भी मैं कोशिश तो कर रहा हूँ, क्योंकि तेरह तारीख से एग्जाम है, ठीक है। आप लोग अपना मेहनत तो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, draw an Ellipse Four point method where major axis 120 and minor axis 80 mm है। तो पैटर्न ऐसा ही रहेगा आपका, लेकिन क्वेश्चन में वैल्यू एलिमिनेट करने आना चाहिए। जैसे मेजर एक्सिस दिया 120, माइनर एक्सिस दे रहा है 80, लेकिन बनाना Ellipse है। आ, मेथड कहता है Four point method. हम सिलेबस में भी बताए हैं कि पांच तरह से Ellipse बनता है, ठीक है। उसमें आपका फर्स्ट जैसे है फोर वाई या वी वी आई है, बार बार रिपीट करता है ये क्वेश्चन, इस पे आप लोग जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। यदि बनाने का तरीका हर चीज आ जाए, क्वेश्चन में कोई भी वैल्यू देगा आप उसको बना सकते हैं। तरीका सीखना है और प्रारंभ कहाँ से करना है वो वो सभी चीज सीखना, सीखते रहना है। यदि ना हो तो मेरा वीडियो बार बार देखिए और बनाने की कोशिश कीजिए, नहीं होता है तो फिर हम तो मिलेंगे ही, ठीक है। और हाँ, बनाने के बाद मेरे नंबर पे भी भेज सकते हैं, करेक्शन करवा सकते हैं। मेरा नंबर है छियासी जीरो इकतीस छत्तीस पाँच सौ बीस, छियासी जीरो इकतीस छत्तीस पाँच सौ बीस, ठीक है। इस नंबर पे भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपने इमेज को जो है आपका जो Ellipse बना है या नहीं है या किसी प्रकार का त्रुटि है तो आप भेज कर से हम भेज करके हमसे करेक्शन करवा सकते हैं, हम कर सकते हैं करेक्शन करके हम मैं भेज दूंगा, ठीक है। लेकिन हाँ, बनाना कैसे है, देखिए जैसे कहता है मेजर एक्सिस, मेजर एक्सिस 120 दिया एम एम में है, माइनर एक्सिस 80 है, 80 है। तो अब वर्क जो स्टार्ट करना है, देखिए करना कहाँ से है वर्क। देखिए ये सेट स्क्वायर है, ये सेट स्क्वायर है, सब कोई को पता होगा। चलिए वर्क करने का काम देखते हैं। देखिए लाइन, देखिए एक पैरेलल लाइन या एक रेखा सीधा खींचना भी काफ़ी क्रिटिकल है, एक लाइन खींच नहीं पाता है लोग। तो आप देख लीजिए पूरा बैलेंस करके, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि बाउंड्री का वर्क करते हैं। लेकिन हाँ, पहले आप तरीका सीखे, उसके बाद वो सारा चीज़ तो मैं सिखा ही दूंगा, दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए मैं देखता हूँ, 120 लेना है, ठीक है, 120 लेना है तो हम लोग करते क्या है, मेजर एक्सिस 120 ले लेते हैं, पहला काम हो गया। 60 पे हम लोग क्या करते हैं, इसको पॉइंट लगा देते हैं। देखिए ए भी मेरा मेजर एक्सिस है, ए भी मेरा मेजर एक्सिस है, ठीक है। अब यहाँ पे कहता क्या है, मेजर एक्सिस पे माइनर एक्सिस लेना है। देखिए सेट स्क्वायर का ही कोई भी लाइन खींचिएगा, सेट स्क्वायर से ही खींचिएगा, काफी बेहतर बनेगा, ताकि आपका सेट स्क्वायर से फिगर ऑब्जेक्ट जो भी बनेगा काफी सुंदर दिखेगा और वैल्यूएबल होगा, आपका कोई भी लाइन टेढ़ा नहीं जाएगा। लेकिन हाँ, यूज करने आना चाहिए सेट स्क्वायर। देखिए हम ये पॉइंट को सेट कर रहे हैं, देख लीजिए ये फोर वाला है ना लाइन, देखिए फोर पे ही चलेगा एकदम से, ठीक है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूं कि एक माइनर एक्सिस ले लेता हूं, माइनर एक्सिस ले लिया, 80 है, 8 तक जाएगा। चलिए अब तो हमको पता चल गया, सी डी पता चल गया। अब करना क्या है कि वही सेट स्क्वायर के यूज से, या ऐसे भी आप क्या कीजिएगा, डी और माइनर का डी और मेजर का ए, या ये भी कर सकते हैं बी और डी को भी मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप कहीं पे भी वर्क कर सकते हैं, लेकिन सुविधाजनक जो हो वही हम लोग काम करते हैं, करना है, ठीक है। ज़्यादा हम भी लेंदी काम नहीं करके फंस जाना है। एक हाइपोटेनस टाइप का ले लेंगे, ठीक है, एक रेखा से मिला देंगे। उसके बाद वर्क कहता क्या है कि जो मेरा सेंटर लाइन है, माइनर एक्सिस जहां से गुजरा है, देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, बार बार देखिएगा, समझ में आएगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, ए तक एक लाइन लीजिएगा, ठीक है, ए पॉइंट तक, मतलब कहने का मतलब है ये टोटल डिस्टेंस मेरा कितना 120 है, अर्थात ओ एम का डिस्टेंस मेरा 60 हो जाएगा। अब क्या करेंगे कि ए, एक क्या करेंगे कि आर्क ले लेंगे जो मेरा डी तक जाएगा, ठीक। उसके बाद कहता क्या है कि माइनर एक्सिस जो है, देख लीजिएगा हम हर कलर का यूज कर रहे हैं ताकि आपको पता चले, ठीक है। और क्वालिटी में जो भी हो दिक्कत हो तो आप प्लीज मैनेज कीजिएगा उसको। हो गया, इतना तो वर्क मैंने कर लिया। देखिए इतना वर्क कर लिए तो Ellipse आपका बन गया Four point method से। देखिए अब क्या करना है कि माइनर का डी पॉइंट पे रखना है, डी पॉइंट पे रखना है। उसके बाद डायरेक्ट जहां तक आर्क जा रहा है उसको मार्क करना। देखिए यहाँ पे ये इसलिए करते हैं कि उस लाइन को, उस आर को मिनिमाइज करते हैं हम लोग। ये आ गया मेरा, और ये मेरा हो गया एफ, ठीक है। अब कहता है कि लाइन को समद्विभाजित करो, नहीं तो लाइन को समद्विभाजित करने आना चाहिए। हम बार बार बताते हैं कि लाइन को समद्विभाजित कब किया जाता है, सेंटर लाइन से। यदि आपको लग रहा है कि इसके सेंटर से थोड़ा सा ज्यादा ले लीजिए, थोड़ा सा ज्यादा लेकर के दोनों तरफ काट दीजिए। ये नहीं देखिए कि कहाँ कट रहा है, आप काटिए आंख बंद करके, प्रोसेस जो कहता है उस प्रोसेस पे वर्क कीजिए। फिर वो कटा, कट गया। अब उसको क्या कीजिए कि सेट स्क्वायर के सहायता से उस दोनों पॉइंट से गुजरता हुआ एक तिर्यक रेखा लीजिएगा जो माइनर एक्सिस को क्रॉस करेगा। देख लीजिए हम सारा पॉइंट अलग-अलग हम रंग से कर रहे हैं, ये सब वर्क हम आप ही लोग के कारण कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका भी एक फर्ज होता है कि एक लाइक दे करके इस वीडियो को शेयर कीजिए, और शेयर कीजिए या ना कीजिए, कम से कम अपने मित्र के पास जरूर भेज दीजिएगा जो iti कर रहे होंगे, ठीक है। अब देखिए क्या होता है इसमें, हमको देखिए ए बी को एक समद्विभाजित कर रहा है लाइन, एक इंटरसेप्ट कर रहा है, ये पॉइंट वन हो गया। और देखो माइनर एक्सिस को भी कर रहा है इंटरसेप्ट, पॉइंट टू हो गया। अब करना क्या है कि ये प्रकार लेना है, मैंने कंपास से अपना यूज करना है जो पॉइंट वन है, ध्यान से देखिएगा पॉइंट वन तक, देखिए पॉइंट वन तक हमने मेजर किया और घुमाया और इसको कट कर दिया, ठीक। फिर वही वर्क हम लोग कर रहे हैं इसमें पॉइंट टू तक मेजर किया और डायरेक्ट हम डी के ऊपर वाले लाइन पे कट कर दिया। अब देखिए क्या होता है, वन तो मिल गया, टू मिल गया, थ्री मिल गया, और जहां कटा है ये फोर मिल गया। अब हमने क्वेश्चन में कहता है Ellipse बनाइए जो Four point method होना चाहिए, चार गो पॉइंट होना, फोर मेथड कह रहा है तो एक दो तीन चार, चार पॉइंट होना चाहिए। और कहता क्या है कि मेजर एक्सिस 120 और माइनर कहता है एक सौ, सॉरी, अस्सी। तो अब हमको करना क्या है कि अब सारे पॉइंट को, जैसे दो और तीन को, दो और तीन को मिलाते हुए एक लाइन खींच लेना है, काम खत्म। फिर कहता है तीन और चार को, देखिए ध्यान से समझिएगा, देखिए बार बार हम इस चीज को बता रहे हैं, बहुत आसान है, एक बार बना लीजिएगा तरीका आ जाएगा। फिर कहता है वन और फोर को, वन और फोर को मिला दिए, इतना तो वर्क कर लीजिए, ठीक है। इतना वर्क करने के बाद करना क्या है, इतना वर्क करने के बाद अब पॉइंट वन का काम करना है, पहले एक दो तीन चार आता है तो वन से काम करना है, नहीं वन पे रखना है, ए तक मेजर करना। देख लीजिए ध्यान से देख लीजिए, ए तक हम माप रहे हैं, ए तक देखिए ध्यान से देखिएगा, ए तक मापे हैं। उसके बाद क्या किए हैं, इसको ऊपर मिलाए हैं लाइन को, देखिए हो गया।
यही लाइन नीचे आएगा, हो गया। फिर पॉइंट टू, वन के बाद दो आता है, दो के बाद हाँ एक और चीज, माइनर एक्सिस जो मेरा डी तक है, देखिए कलर जहां से चेंज हो रहा है, यही है ना मेरा डिस्टेंस, देखिए देखिए आ गया। अब यहां से हमको करना क्या है, जो डी से गुजरते हुए लाइन आएगा, हो गया काम खत्म। फिर दो के बाद हमको करना है तीन वाला वर्क, देख लीजिए तीन का भी वर्क करते हैं तो तीन से बी तक मापेंगे, तीन से बी तक माप करके खींचेंगे। उसके बाद कहता है कि पॉइंट चार से, पॉइंट चार से बस सी तक मापेंगे। देखिए देखिए एकदम से मिल गया, मेरा Ellipse बन गया है, मेरा Ellipse बन चुका है। Four point method, method Ellipse, Ellipse तैयार हो गया है। अब इसमें आप सारा वैल्यू ये वर्क करने के बाद आप ये वैल्यू इसमें आप मत लिखिएगा, लिखिएगा all dimension are in M M, all dimension are in M M, मतलब जितना भी हम लोग डायमेंशन लिए हैं सारा एम एम में है और ऊपर में हम लोग दिखा दिए हैं डायमेंशन। मेजर एक्सिस यदि हम ए बी लिए हैं ए बी, यदि सी डी ले रहे हैं सी डी अस्सी है, तो ये हमको झलक रहा है कि माइनर एक्सिस अस्सी है और ए मेजर जो है मेरा एक सौ बीस है। ठीक है, इतना ही वर्क करना है, दूसरा कुछ नहीं। धन्यवाद।
हेलो स्टूडेंट, बारी बारी से मैं सारा इमेज को बनाऊंगा, Ellipse हो या पैराबोला हो या हाइपरबोला या फ्री हैंड हो या आपका प्रोजेक्शन हो या स्केल हो। लेकिन पिक्चर क्वालिटी में यदि थोड़ा सा प्रॉब्लम आए तो आप मेरा वॉइस सुन करके भी वर्क कर सकते हैं, अपने कॉपी पे नोट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन तब पर भी मैं कोशिश तो कर रहा हूँ, क्योंकि तेरह तारीख से एग्जाम है, ठीक है। आप लोग अपना मेहनत तो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, draw an Ellipse Four point method where major axis 120 and minor axis 80 mm है। तो पैटर्न ऐसा ही रहेगा आपका, लेकिन क्वेश्चन में वैल्यू एलिमिनेट करने आना चाहिए। जैसे मेजर एक्सिस दिया 120, माइनर एक्सिस दे रहा है 80, लेकिन बनाना Ellipse है। आ, मेथड कहता है Four point method. हम सिलेबस में भी बताए हैं कि पांच तरह से Ellipse बनता है, ठीक है। उसमें आपका फर्स्ट जैसे है फोर वाई या वी वी आई है, बार बार रिपीट करता है ये क्वेश्चन, इस पे आप लोग जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। यदि बनाने का तरीका हर चीज़ आ जाए, क्वेश्चन में कोई भी वैल्यू देगा आप उसको बना सकते हैं। तरीका सीखना है और प्रारंभ कहाँ से करना है वो चर-, वो सब भी चीज़ सीखना, सीखते रहना है। यदि ना हो तो मेरा वीडियो बार बार देखिए और बनाने की कोशिश कीजिए, नहीं होता है तो फिर हम तो मिलेंगे ही, ठीक है। और हाँ, बनाने के बाद मेरे नंबर पे भी भेज सकते हैं, करेक्शन करवा सकते हैं। मेरा नंबर है छियासी जीरो इकतीस छत्तीस पाँच सौ बीस, छियासी जीरो इकतीस छत्तीस पाँच सौ बीस, ठीक है। इस नंबर पे भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपने इमेज को जो है आपका जो Ellipse बना है या नहीं है या किसी प्रकार का त्रुटि है तो आप भेज कर से हम भेज करके हमसे करेक्शन करवा सकते हैं, हम कर सकते हैं, करेक्शन करके मैं भेज दूंगा, ठीक है। लेकिन हाँ, बनाना कैसे है, देखिए जैसे कहता है मेजर एक्सिस, मेजर एक्सिस 120 दिया, एम एम में है, माइनर एक्सिस 80 है, 80 है। तो अब वर्क जो स्टार्ट करना है, देखिए करना कहाँ से है वर्क। देखिए ये सेट स्क्वायर है, ये सेट स्क्वायर है, सबको को पता होगा। चलिए वर्क करने का काम देखते हैं। देखिए लाइन, देखिए एक पैरेलल लाइन या एक रेखा सीधा खींचना भी काफ़ी क्रिटिकल है, एक लाइन खींच नहीं पाता है लोग। तो आप देख लीजिए पूरा बैलेंस करके, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि बाउंड्री का वर्क करते हैं। लेकिन हाँ, पहले आप तरीका सीखे, उसके बाद वो सारा चीज़ तो मैं सिखा ही दूंगा, दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए मैं देखता हूँ, 120 लेना है, ठीक है, 120 लेना है। तो हम लोग करते क्या है, मेजर एक्सिस 120 ले लेते हैं, पहला काम हो गया। 60 पे हम लोग क्या करते हैं, इसको पॉइंट लगा देते हैं। देखिए ये भी मेरा मेजर एक्सिस है, ये भी मेरा मेजर एक्सिस है, ठीक है। अब यहाँ पे कहता क्या है, मेजर एक्सिस पे माइनर एक्सिस लेना है। देखिए सेट स्क्वायर का ही कोई भी लाइन खींचिएगा, सेट स्क्वायर से ही खींचिएगा, काफ़ी बेहतर बनेगा, ताकि आपका सेट स्क्वायर से फिगर ऑब्जेक्ट जो भी बनेगा काफ़ी सुंदर दिखेगा और वैल्यूएबल होगा, आपका कोई भी लाइन टेढ़ा नहीं जाएगा। लेकिन हाँ, यूज करने आना चाहिए सेट स्क्वायर। देखिए हम ये पॉइंट को सेट कर रहे हैं, देख लीजिए ये फोर वाला है ना लाइन, देखिए फोर पे ही चलेगा एकदम से, ठीक है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ कि एक माइनर एक्सिस ले लेता हूँ, माइनर एक्सिस ले लिया, अस्सी है, आठ तक जाएगा। चलिए अब तो हमको पता चल गया, सी डी पता चल गया। अब करना क्या है कि वही सेट स्क्वायर के यूज से, या ऐसे भी आप क्या कीजिएगा, डी और माइनर का डी और मेजर का ए, या ये भी कर सकते हैं बी और डी को भी मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप कहीं पे भी वर्क कर सकते हैं, लेकिन सुविधाजनक जो हो वही हम लोग काम करते हैं, करना है, ठीक है। ज़्यादा हमें लेंदी काम नहीं करके फंस जाना है। एक हाइपोटेनस टाइप का ले लेंगे, ठीक है, एक रेखा से मिला देंगे। उसके बाद वर्क कहता क्या है कि जो मेरा सेंटर लाइन है, माइनर एक्सिस जहां से गुजरा है, देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, बार बार देखिएगा, समझ में आएगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, ए तक एक लाइन लीजिएगा, ठीक है, ए पॉइंट तक, मतलब कहने का मतलब है ये टोटल डिस्टेंस मेरा कितना 120 है, अर्थात ओ एम का डिस्टेंस मेरा 60 हो जाएगा। अब क्या करेंगे कि ए, एक क्या करेंगे कि आर्क ले लेंगे जो मेरा डी तक जाएगा, ठीक। उसके बाद कहता क्या है कि माइनर एक्सिस जो है, देख लीजिएगा, हम हर कलर का यूज कर रहे हैं ताकि आपको पता चले, ठीक है। और क्वालिटी में जो भी हो दिक्कत हो तो आप प्लीज मैनेज कीजिएगा उसको। हो गया, इतना तो वर्क मैंने कर लिया। देखिए इतना वर्क कर लिए तो Ellipse आपका बन गया Four point method से। देखिए अब क्या करना है कि माइनर का डी पॉइंट पे रखना है, डी पॉइंट पे रखना है। उसके बाद डायरेक्ट जहां तक आर्क जा रहा है उसको मार्क करना। देखिए यहाँ पे ये इसलिए करते हैं कि उस लाइन को, उस आर्क को मिनिमाइज करते हैं हम लोग। ये आ गया मेरा, और ये मेरा हो गया एफ, ठीक है। अब कहता है कि लाइन को समद्विभाजित करो, नहीं तो लाइन को समद्विभाजित करने आना चाहिए। हम बार बार बताते हैं कि लाइन को समद्विभाजित कब किया जाता है, सेंटर लाइन से। यदि आपको लग रहा है कि इसके सेंटर से थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए, थोड़ा सा ज़्यादा लेकर के दोनों तरफ काट दीजिए। ये नहीं देखिए कि कहाँ कट रहा है, आप काटिए आंख बंद करके, प्रोसेस जो कहता है उस प्रोसेस पे वर्क कीजिए। फिर वो कटा,
कट गया। अब उसको क्या कीजिए कि सेट स्क्वायर के सहायता से उस दोनों पॉइंट से गुजरता हुआ एक तिर्यक रेखा लीजिएगा जो माइनर एक्सिस को क्रॉस करेगा। देख लीजिए हम सारा पॉइंट अलग अलग हम रंग से कर रहे हैं, ये सब वर्क हम आप ही लोग के कारण कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका भी एक फर्ज होता है कि एक लाइक दे करके इस वीडियो को शेयर कीजिए, और शेयर कीजिए या ना कीजिए कम से कम अपने मित्र के पास जरूर भेज दीजिएगा जो iti कर रहे होंगे, ठीक है। अब देखिए क्या होता है इसमें, हमको देखिए ए बी को एक समद्विभाजित कर रहा है लाइन, एक इंटरसेप्ट कर रहा है, ये पॉइंट वन हो गया। और देखो माइनर एक्सिस को भी कर रहा है इंटरसेप्ट, पॉइंट टू हो गया। अब करना क्या है कि ये प्रकार लेना है, मैंने कंपास से अपना यूज करना है जो पॉइंट वन है, ध्यान से देखिएगा पॉइंट वन तक, देखिए पॉइंट वन तक हमने मेजर किया और घुमाया और इसको कट कर दिया, ठीक। फिर वही वर्क हम लोग कर रहे हैं इसमें पॉइंट टू तक मेजर किया और डायरेक्ट हम डी के ऊपर वाले लाइन पे कट कर दिया। अब देखिए क्या होता है, वन तो मिल गया, टू मिल गया, थ्री मिल गया और जहां कटा है ये फोर मिल गया। अब हमने क्वेश्चन में कहता है Ellipse बनाइए जो Four point method होना चाहिए, चार गो पॉइंट होना है। फोर मेथड कह रहा है तो एक दो तीन चार, चार पॉइंट होना चाहिए। और कहता क्या है कि मेजर एक्सिस 120 और माइनर कहता है एक सौ, सॉरी, अस्सी। तो अब हमको करना क्या है कि अब सारे पॉइंट को, जैसे दो और तीन को, दो और तीन को मिलाते हुए एक लाइन खींच लेना है, काम खत्म। फिर कहता है तीन और चार को, देखिए ध्यान से समझिएगा, देखिए बार बार हम इस चीज को बता रहे हैं, बहुत आसान है, एक बार बना लीजिएगा तरीका आ जाएगा। फिर कहता है वन और फोर को, वन और फोर को मिला दिए, इतना तो वर्क कर लिए, ठीक है। इतना वर्क करने के बाद करना क्या है, इतना वर्क करने के बाद अब पॉइंट वन का काम करना है। पहले एक दो तीन चार आता है तो वन से काम करना है, नहीं वन पे रखना है, ए तक मेजर करना। देख लीजिए ध्यान से देख लीजिए, ए तक हम माप रहे हैं, ए तक देखिए ध्यान से देखिएगा, ए तक मापे हैं। उसके बाद क्या किए हैं, इसको ऊपर मिलाए हैं लाइन को, देखिए हो गया, यही लाइन नीचे आएगा, हो गया। फिर पॉइंट टू, वन के बाद दो आता है, दो के बाद हाँ एक और चीज, माइनर एक्सिस जो मेरा डी तक है, देखिए कलर जहां से चेंज हो रहा है यही है ना मेरा डिस्टेंस, देखिए देखिए आ गया। अब यहां से हमको करना क्या है, जो डी से गुजरते हुए लाइन आएगा, हो गया काम खत्म। फिर दो के बाद हमको करना है तीन वाला वर्क, देख लीजिए तीन का भी वर्क करते हैं तो तीन से बी तक मापेंगे, तीन से बी तक माप करके खींचेंगे। उसके बाद कहता है कि पॉइंट चार से, पॉइंट चार से बस सी तक मापेंगे। देखिए देखिए एकदम से मिल गया, मेरा Ellipse बन गया है, मेरा Ellipse बन चुका है। Four point method, method ellipse, ellipse तैयार हो गया है। अब इसमें आप सारा वैल्यू ये वर्क करने के बाद आप ये वैल्यू इसमें आप मत लिखिएगा, लिखिएगा all dimension are in M M, all dimension are in M M, मतलब जितना भी हम लोग डायमेंशन लिए हैं सारा एम एम में है और ऊपर में हम लोग दिखा दिए हैं डायमेंशन। मेजर एक्सिस यदि हम ए बी लिए हैं ए बी, यदि सी डी ले रहे हैं सी डी 80 है, तो ये हमको झलक रहा है कि माइनर एक्सिस 80 है और ए मेजर जो है मेरा 120 है। ठीक है, इतना ही वर्क करना है, दूसरा कुछ नहीं। धन्यवाद।